जी, बहुत बहुत नमस्कार। और Jashn-eHind के इस पेज से मैं आप सबके बीच हूँ। और Jashn-eHind कितना खूबसूरत सा और एक प्यारा सा नाम, यदि हम इसको उच्चारित करें तो कितना एक गर्व सा महसूस होता है। और इस शब्द के अंदर कितनी सारी चीज़ें निहित हैं यदि हम ये बात महसूस करें। हमारा हिंद बहुभाषी, बहुधर्मी, हमारा रहन सहन, हमारी परंपराएं, हमारे रीति रिवाज, हमारी संस्कृति, हमारी कलाएं, हर जीने की जितनी भी चीज़ें हैं हमारे बीच, उस सब में कितनी सारी विविधता है। और हम इस विविधता में रस ढूंढने की बजाय एक अंधी दौड़ में दौड़े चले जा रहे हैं और बहुत इस कीमती खजाने को खोते चले जा रहे हैं, जैसे मुट्ठी से रेत फिसलती जाती है। और डॉक्टर Mridula Satish Tandon जी लगातार इस तरह के प्रयास कर रही हैं कि कैसे हम अपनी इस संस्कृति को, अपनी कलाओं को और अपनी इस विरासत को, सांस्कृतिक विरासत को कैसे हम बचाएं। लगातार इस तरह के कार्यक्रम आप करती रही हैं, चाहे वो हैबिटेट सेंटर हो, चाहे वो इंडिया इंटरनेशनल सेंटर हो। और अब जबकि हम इस लॉकडाउन के दिनों में हैं और अब बहुत कुछ चीज़ें खुल भी गई हैं, तब भी आप Jashn-eHind के पेज के माध्यम से इस तरह के आयोजन लगातार हो रहे हैं। पिछले दिनों हमने शोभना नारायण जी को इसी पेज पर सुना, पद्मश्री शोभना नारायण कथक की इतनी बड़ी नृत्यांगना, उन्होंने अपनी बात कही। उससे पहले फ़रख शहजाद साहब इतने बड़े शायर, उनको सुना। तो लगातार इस तरह के कार्यक्रम यहाँ पर भी अब पेज के माध्यम से हो रहे हैं। और हम सब जानते हैं कि अभी जितने लोग कम से कम मुझे यहाँ दिखाई पड़ रहे हैं, इतने लोग तो जानते ही हैं कि फरवरी में अभी 21, 22 और <clears throat> 23 फरवरी को एक विराट सांस्कृतिक महोत्सव हुआ था, जिसमें हमारी कला की दुनिया से कोई भी चीज़ और साहित्य की दुनिया से कुछ भी ऐसा नहीं था जो वहाँ पर ना हुआ हो। और उनकी सोच इतनी अच्छी है कि जो शुरुआत पहले दिन की हुई उस कार्यक्रम की, वहाँ पर जो वंदना प्रस्तुत की, जो गायत्री मंत्र का उच्चार हुआ, जो शिव वंदना हुई, उसको प्रस्तुत किया था निजामी निजामी भाई ने।
तो ऐसी सोच रखने वाली और ऐसी हमारी सांस्कृतिक विरासत को आगे बढ़ाने वाली डॉक्टर Mridula Tandon जी हैं, जिनके आमंत्रण पर हम आज यहाँ पर हैं आप सबके बीच और कुछ अपनी बात रखूँगी, कुछ अपनी कविताएँ सुनाऊँगी, Ghazal सुनाऊँगी आप सबको। अपनी Ghazal के तीन चार शेर पढ़ती हूँ, सुनिएगा। कि जब भी हद से बढ़ा आदमी है, कि जब भी हद से बढ़ा आदमी है, पाठ कुदरत पढ़ाती रही है। कि जब भी हद से बढ़ा आदमी है, पाठ कुदरत पढ़ाती रही है। और जिंदगी कैद है अब घरों में, कि जिंदगी कैद है अब घरों में, बस दरीचों से वो झांकती है। कि जिंदगी कैद है अब घरों में, बस दरीचों से वो झांकती है। और ले चले गांव अपने ये बेबस, कि ले चले गांव अपने ये बेबस, भूख या प्यास कुछ भी रही है, कि भूख या प्यास कुछ भी रही है। और मौत हो या कि फिर हो कोरोना, कि मौत हो या कि हो फिर कोरोना, कितनी बेखौफ ये मुफलिसी है, कि कितनी बेखौफ ये मुफलिसी है। और लेके जाएगी किस्मत कहीं तो, कि लेके जाएगी किस्मत कहीं तो, मौत है या कि फिर जिंदगी है, कि मौत है या कि फिर जिंदगी है। तो मैंने तो जो कुछ महसूस किया और जो टीवी पे इस तरह की जब खबरें देखी, तो हम तो सिर्फ इसे कागज़ पर ही उतार सके, लेकिन डॉक्टर Mridula Satish Tandon जी ने जब इस तरह की खबरें सुनी तो उन्होंने एक बीड़ा उठाया और जो मजदूर पैदल सड़कों पर जा रहे थे उनके लिए उन्होंने खाने का बंदोबस्त किया। और आज तब से लेकर के, मार्च से लेकर के अब तक उन्होंने जाने ही कितने हज़ारों लोगों को खाना मुहैया कराया है। और न सिर्फ खाना मुहैया कराया बल्कि जो मजदूर जो पैदल भटक रहे थे, जो अपने गांव के लिए निकल पड़े थे, आज वो 800 मजदूरों को उनके गांव, उनके घर पहुंचा चुकी हैं। और इस सब में कितनी मेहनत लगी होगी हम सब समझ सकते हैं। ऐसी डॉक्टर Mridula Satish Tandon जी को मैं बहुत बहुत सलाम करती हूँ और आप सबकी तरफ से उनको सलाम करती हूँ जी। तो चलिए बहरहाल अब एक Ghazal जो है आप सबको सुनाती हूँ, सुनिएगा। आज के हालात को बिल्कुल अपने जहन में रखिएगा और सुनिएगा कि जादू हवा बसंत की कुछ ऐसा कर गई, जादू हवा बसंत की कुछ ऐसा कर गई, गुलशन के सारे फूलों की रंगत बिगड़ गई, गुलशन के सारे फूलों की रंगत बिगड़ गई। और शेर सुनिएगा कि कच्चा मकान तो ऊंची इमारत में ढल गया, कच्चा मकान तो ऊंची इमारत में ढल गया, आंगन में वो जो रहती थी चिड़िया किधर गई, आंगन में वो जो रहती थी चिड़िया किधर गई। बहुत शुक्रिया आप सबका, दुआएं मुझे मिल रही हैं, आप सबका आशीर्वाद मुझे मिल रहा है। प्रमिला भारती जी ने लिखा जी, बहुत शुक्रिया आप सभी का। और शेर सुनिएगा कि अब तक करोड़ों लोगों को रोटी नहीं नसीब, अब तक करोड़ों लोगों को रोटी नहीं नसीब, जो रहनुमा है उनकी तिजोरी तो भर गई, जो रहनुमा है उनकी तिजोरी तो भर गई। बिल्कुल जैसा कि मैंने कहा, आज के वातावरण को, आज के जहन को अपने जैसा हमारे चारों ओर फैला हुआ है उसको अपने जहन में रखिए और सुनिएगा। किससे की है हादसों पे सियासत ने रोटियां, से की है हादसों पे सियासत ने रोटियां, क्यों हादसा हुआ है किसी की, क्यों हादसा हुआ न किसी की नजर गई, क्यों हादसा हुआ न किसी की नजर गई। और शेर सुनिए कि लाशों के बदले बांट दिए कुछ मुआवजे, लाशों के बदले बांट दिए कुछ मुआवजे, यूं जिम्मेदारियों से हुकूमत उबर गई, यूं जिम्मेदारियों से हुकूमत उबर गई। और शेर सुनिएगा कि हालात, बड़े दुख के साथ पढ़ती हूँ, सुनिएगा कि हालात ज्यों के त्यों ही रहे मेरे गांव के, हालात ज्यों के त्यों ही रहे मेरे गांव के, कागज पे ही विकास की दिल्ली खबर गई, कागज पे ही विकास की दिल्ली खबर गई। और शेर सुनिए कि भूमंडलीकरण ने बनाए बहुत अमीर, भूमंडलीकरण ने बनाए बहुत अमीर, लेकिन गरीब लोगों की दुनिया बिखर गई, लेकिन गरीब लोगों की दुनिया बिखर गई। और शेर सुनिए कि मंजर अजीब सा है जहां आ गए हैं हम, मंजर अजीब सा है जहाँ आ गए हैं हम, जंगल है खौफनाक जहाँ तक नजर गई, जंगल है खौफनाक जहाँ तक नजर गई। और इसके दो शेर और पढ़ती हूँ, सुनिएगा कि पूरी तरह से खिल भी न पाई थी जो कली, पूरी तरह से खिल भी न पाई थी जो कली, हाथों से वहशियों के कुचल कर वो मर गई, हाथों से वहशियों के कुचल कर वो मर गई। और इसका अंतिम शेर पढ़ती हूँ, सुनिएगा कि हर कश्मकश ने हमको दिया हौसला किरण, हर कश्मकश ने हमको दिया हौसला किरण, ये जिंदगी हमारी गमों से संवर गई, ये जिंदगी हमारी गमों से संवर गई। जादू हवा बसंत की क्या ऐसा कर गई, गुलशन के सारे फूलों की रंगत बिगड़ गई। जी बहुत बहुत शुक्रिया। और आप सभी को मैं देख पा रही हूँ कि आप सभी को ये शेर पसंद आ रहे हैं। मतलब ये जो हम कैमरे के सामने अकेले बैठकर कमरे में आपसे बात करते हैं तो वहाँ से जो रिस्पॉन्स आता है वो सिर्फ आप लोग जो यहाँ पर लिख रहे हैं वही ये रिस्पॉन्स हमें पता चलता है। तो बहुत इनको पढ़ पढ़ करके और हौसला मिलता है कि हाँ जो कुछ हो रहा है वो ठीक हो रहा है, क्योंकि मंचों पर जब हम होते हैं तो वहाँ तो सीधे ऑडियंस से सामना होता है और वहाँ पर हमें पता चलता है, और यहाँ पर भी आप लोग हैं, इतने लोग जुड़े हुए हैं। बहरहाल जो कुछ है वो सब यहीं का ही है, और जो कुछ देखते हैं चारों ओर, और मृदुला जी जैसे लोग फ्रंट पे भी जाके काम करते हैं और हम सिर्फ कागज़ पर ही उतार करके रह जाते हैं। काश हमें भी उतनी ही शक्ति मिले हमको और हम उनके साथ इसी तरह से जूझ कर काम कर सकें। तो बहरहाल अब मैं आपको एक दो छंदमुक्त कविताएं सुनाती हूँ। और यूँ तो हम सब यादों में ही जीते हैं, वर्तमान तो है ही, भविष्य का हमें पता नहीं होता, और हर दिन हमारी जो यादों की जो डायरी है उसमें हर दिन एक पन्ना याद बन करके जुड़ जाता है। तो मैं एक दो छंदमुक्त कविताएं सुनाना चाहती हूँ आपको, और इसका शीर्षक ही यादें हैं। जी मिल गई।
कि कभी-कभी मन की पटरी पर, कि कभी-कभी मन की पटरी पर गुजर जाती हैं यादें इतनी तेजी से, कि कभी-कभी मन की पटरी पर गुजर जाती हैं यादें इतनी तेजी से कि जैसे धड़धड़ाते हुए एक रेलगाड़ी गुजर जाती है धरती के सीने पे। कि कभी-कभी मन की पटरी पर गुजर जाती हैं यादें इतनी तेजी से कि जैसे धड़धड़ाते हुए एक रेलगाड़ी गुजर जाती है धरती के सीने पे। ये यादें हो जाती हैं सर्द मौसम के गर्म कपड़ों की तरह, कि ये यादें हो जाती हैं सर्द मौसम के गर्म कपड़ों की तरह, जिन्हें हम रख देते हैं संभाल कर, गोलियां कुनैन की डालकर कि कहीं लग न जाए उनमें कोई कीड़ा। ये यादें हो जाती हैं उन पंछियों की तरह जो मीलों दूर चलकर आते हैं, दिल के विशाल वृक्ष की टहनियों पर जमा लेते हैं डेरा और फिर लगाते फिरते हैं गुहार उन्हें दाना चुगाने की। ये यादें हो जाती हैं अपनी वो जमा पूंजी, कि ये यादें हो जाती हैं अपनी वो जमा पूंजी जिन्हें हम रख देते हैं तब के लिए संभाल कर कि जब कभी आएगा कोई मुश्किल वक्त। ये यादें हो जाती हैं उस पतंग की तरह, कि ये यादें हो जाती हैं उस पतंग की तरह कि जिसे कोई मासूम बच्चा उड़ा रहा हो पूरे जोश से, सजाता ही हो बस सपना कि पूरा आसमान उसका है, पर अचानक कट जाए उसकी पतंग और अटक जाए किसी पेड़ पर। ये यादें हो जाती हैं बेमौसम की उस बरसात की तरह, कि ये यादें हो जाती हैं बेमौसम की उस बरसात की तरह कि जैसे अचानक ही कोई बादल बरस जाता है, तब आंगन या छत की अलगनी पर पसरे सारे कपड़े भीग जाते हैं, सड़कें और मकान धुल जाते हैं, सारे पेड़ पौधे धुल धुल जाता है वैसे ही मन, कि धुल धुल जाता है वैसे ही मन। बरसती हैं ये यादें जब आँखों से, कि बरसती हैं ये यादें जब आँखों से, सभी कुछ हो जाता है फिर पावन। इस तरह कि जैसे ग्रहण लगने पर, कि जैसे ग्रहण लगने पर घर में खाने पीने की चीजों में रखती थी माँ तुलसी का पत्ता, कि जैसे ग्रहण लगने पर घर में खाने पीने की चीजों में रखती थी माँ तुलसी का पत्ता।
विरासत में लिए हूँ, कि विरासत में लिए हूँ माँ से ये तुलसी का पत्ता, कि विरासत में लिए हूँ माँ से ये तुलसी का पत्ता, मेरी यादों के बीच हरदम ही ये रहता है, कि मेरी यादों के बीच हरदम ही ये रहता है। संजोए यादों को, कि संजोए यादों को बस आगे बढ़ती जाती हूँ और इनमें जुड़ता जाता है एक काफिला और और यादों का, और इनमें जुड़ता जाता है एक काफिला और और यादों का। तो ये Kavita मैंने आपको सुनाई और जी आप सबको Kavita पसंद आई और बहुत बहुत शुक्रिया आपका आ, सभी का। और जी तालियां मिल रही हैं, गुलदस्ता मिल रहा है, फूल मिल रहे हैं, तो इससे बेहतर बात क्या हो सकती है, इतनी सारी चीज़ें सब मिल रही हैं। तो जी बहरहाल मैं एक Kavita और रखती हूँ आप सबके बीच और ये समर्पित करती हूँ इस पेज के नाम। इसका शीर्षक है जन्म लूं। कि जन्म लूं यदि मैं पक्षी बन, कि जन्म लूं यदि मैं पक्षी बन, चिड़िया बन चहकूं तुम्हारी शाख पर। कि जन्म लूं यदि मैं पक्षी बन, चिड़िया बन चहकूं तुम्हारी शाख पर, आंगन आंगन जाऊं, कि आंगन आंगन जाऊं, कूदूं फुदकूं, वो जो एक वृद्ध जोड़ा कमरे से निहारे मुझे, तो उनको रिझाऊं, पास बुलाऊं, वो मुझे दाना चुगाएं, मैं उनकी दोस्त बन जाऊं। जन्म लूं यदि मैं फूल बन, कि जन्म लूं यदि मैं फूल बन, खुशबू बन महकूं, प्रार्थना बन करबद्ध हो जाऊं, अर्चना बन अर्पित हो जाऊं, शांति बन निवेदित हो जाऊं, बदल दूं गोलियों का रास्ता, सीमा पर खिल खिल जाऊं। जन्म लूं यदि मैं अन्न बन, कि जन्म लूं यदि मैं अन्न बन, फसल बन लहलहाऊं खेतों में, कि फसल बन लहलहाऊं खेतों में, खुशी से भर भर जाए किसान, भूख से न मरे कोई, सबका भर दूं पेट। कि जन्म लूं यदि मैं अन्न बन, फसल बन लहलहाऊं खेतों में, खुशी से भर भर जाए किसान, भूख से न मरे कोई, सबका भर दूं पेट। जन्म लूं यदि मैं मेघ बन, कि जन्म लूं यदि मैं मेघ बन, सूखी धरती पर बरस जाऊं, अपने अस्तित्व से भर दूं नदियों पोखरों झीलों को, कि अपने अस्तित्व से भर दूं नदियों पोखरों झीलों को, न भटकना पड़े रेगिस्तान में औरतों और पशुओं को, तृप्त कर जाऊं उनकी प्यास को, कि तृप्त कर जाऊं उनकी प्यास को, बरसूं तो खूब बरसूं, दुख से व्याकुल अखियों से बरस जाऊं, हर्षित कर उदास मनों को।
जन्म लूं यदि मैं अग्नि बन, कि जन्म लूं यदि मैं अग्नि बन, तो हे ईश्वर सिर्फ इतना करना, न भटकाना मेरा रास्ता। हवन की बेदी पर प्रज्वलित हो जाऊं, भटके लोगों की राह बन जाऊं, अंधेरों को भेद रोशनी बन फैलूं, नफरत को छोड़ प्यार का पैगाम बनूं, बुझे चूल्हों की आंच बन जाऊं, बुझे चूल्हों की आंच बन जाऊं। ये Kavita मृदुला जी को समर्पित, डॉक्टर Mridula Satish Tandon जी को, और वो ये जीवन पूरा जी रही हैं। मैंने तो सिर्फ लिखा है और मैं इसका कुछ अंश मात्र ही शायद कर पाती हूँ, लेकिन डॉक्टर मृदुला जी बहुत कुछ जो कुछ मैंने लिखा उसको जी रही हैं और उसको कर रही हैं समाज के लिए। तो बहुत बहुत आपका अभिनंदन करती हूँ। और अब मैं एक Ghazal आपको सुनाती हूँ और ये Ghazal शकील अहमद साहब देख रहे हैं, उन्होंने इसे गाया है। और Mridula Tandon जी, जैसा कि मैंने कहा कि वो वैसे मेडिकल डॉक्टर हैं और कहाँ ये संस्कृति और साहित्य और कहाँ समाज सेवा और साक्षी संस्था के माध्यम से कितना सारा काम कर रही हैं वो। और उन्होंने ये एल्बम एक प्रोड्यूस किया, सोच के मोती इस एल्बम का नाम था और Mridula Satish Tandon जी ने उसे प्रेजेंट किया। जैसे कि हमेशा वो कुछ नई नई चीज़ें करती रहती हैं और कैसे नई नई चीज़ें आए और लोग इस तरीके से उसमें जुड़े। उसमें निदा फाजली साहब भी थे, फ़र्रुख शहजाद साहब थे और वाजपेयी जी हैं उसमें और मैं भी हूँ। तो मैं वो Ghazal आपको सुनाती हूँ, सुनिएगा। उस Ghazal का मतलब यूँ है कि है दूर तलक यूँ तो अंधेरा मेरे आगे, कि है दूर तलक यूँ तो अंधेरा मेरे आगे, है मुझको YAQEEn होगा उजाला मेरे आगे। कि है दूर तलक यूँ तो अंधेरा मेरे आगे, है मुझको YAQEEn होगा उजाला मेरे आगे। और शेर सुनिएगा कि बिटिया तू रसोई से जरा दाने तो ले आ, कि बिटिया तू रसोई से जरा दाने तो ले आ, एक आस में बैठा है परिंदा मेरे आगे। कि एक आस में बैठा है परिंदा मेरे आगे। और शेर सुनिएगा, ऐसे लोग आपको अपने आसपास मिल जाएंगे। सुनिएगा कि एक उम्र गुजारी थी बड़ी शान से जिसने, कि एक उम्र गुजारी थी बड़ी शान से जिसने, लाचार पड़ा है वही, कि लाचार पड़ा है वही तन्हा मेरे आगे।
कि लाचार पड़ा है वही तन्हा मेरे आगे। और शेर सुनिएगा, आजकल के दौर का शेर कि लगता है मेरी हार पर वो खुश तो बहुत है, कि लगता है मेरी हार पर वो खुश तो बहुत है, करता है मगर दुख का दिखावा मेरे आगे, कि करता है मगर दुख का दिखावा मेरे आगे। और शेर सुनिएगा कि बेटे मैं तेरी माँ हूँ, कि बेटे मैं तेरी माँ हूँ जरा बोल अदब से, कि बेटे मैं तेरी माँ हूँ जरा बोल अदब से, अच्छा नहीं है ये तेरा लहजा मेरे आगे, कि अच्छा नहीं है ये तेरा लहजा मेरे आगे। और इस Ghazal का अंतिम शेर पढ़ती हूँ, सुनिएगा। मंदिर मस्जिद की बात नहीं करती, लेकिन उसकी बात करती हूँ जिसके बिना हमारा जीवन नहीं है। सुनिएगा कि सजदे में उसी सूर्य के, कि सजदे में उसी सूर्य के झुकता है मेरा सर, कि सजदे में उसी सूर्य के झुकता है मेरा सर, रखता है जो हर रोज उजाला मेरे आगे, कि रखता है जो हर रोज उजाला मेरे आगे। और बस अब इसको समाप्त समाप्त करती हूँ। सबने डिनर तो वैसे कर लिया होगा, लेकिन फिर भी हो सकता है कुछ लोग लेट करते हो तो डिनर का भी टाइम हो रहा है। और बहरहाल मैं एक Ghazal, पारिवारिक Ghazal है ये, और आप सब परिवार के लोग हैं हमारे यहाँ पर जुड़े हुए, तो मैं ये सुनाती हूँ, सुनिएगा। कि है अश्क आँखों में दिल की धड़कन। और इन दिनों भी हमारे बहुत से लोग ऐसे हमारा साथ छोड़ गए हैं और जिनकी हमको उम्मीद भी नहीं थी, कल्पना भी नहीं थी कि इस तरीके से साथ छूट जाएगा जीवन से। सुनिएगा, यहाँ से उन्हीं को समर्पित करती हूँ इस Ghazal का ये मतलब कि है अश्क आँखों में दिल की धड़कन, आहिस्ता आहिस्ता चल रही है। है अश्क आँखों में दिल की धड़कन, आहिस्ता आहिस्ता चल रही है। वो जिससे छूटा है साथ उससे, वो जिससे छूटा है साथ उससे, मिलन की उम्मीद पल रही है। है अश्क आँखों में दिल की धड़कन, आहिस्ता आहिस्ता चल रही है।
और देखिए हर घर से आज बच्चे बाहर हैं, तब उस माँ की तरफ से शेर पढ़ती हूँ, सुनिएगा कि ये कोरे आँखों की भीगती है, ये कोरे आँखों की भीगती है, तुम्हारे बचपन को याद करके, जहाँ रहे खुश रहे तू बेटे, जहाँ रहे खुश रहे तू बेटे, दुआएँ माँ से निकल रही है, है अश्क आँखों में दिल की धड़कन। और बेटी जब चली जाती है तब घर क्या कहता है, सुनिएगा कि वो बेटी जिससे चहकता था घर, वो बेटी जिससे चहकता था घर, चली गई है वो दूसरे घर। हमारे घर की हर एक खुशी अब, हमारे घर की हर एक खुशी अब उदासियों में बदल रही है, है अश्क आँखों में दिल की धड़कन। और शेर पढ़ती हूँ, सुनिएगा, अपने अपने पिता को याद कीजिए और ये शेर सुनिएगा कि दरख्त पर जिस तरह से कोई, दरख्त पर जिस तरह से कोई पके है फल बस उसी तरह से, पिता के अनुभव की हर कहानी, पिता के अनुभव की हर कहानी एक एक झुर्री में ढल रही है, है अश्क आँखों में दिल की धड़कन। और इस Ghazal का अंतिम शेर पढ़ती हूँ, सुनिएगा कि नए ज़माने की लड़कियों तुम, नए ज़माने की लड़कियों तुम, परंपरा का भी ध्यान रखना, नए ज़माने की लड़कियों तुम, परंपरा का भी ध्यान रखना, संभालो तहजीब की विरासत, संभालो तहजीब की विरासत, जो हाथ से अब फिसल रही है, है अश्क आँखों में दिल की धड़कन, आहिस्ता आहिस्ता चल रही है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, और आप सब इतनी देर बने रहे और हमारा साथ दिया और अपनी बात हमने आप तक पहुंचाई और आपने उसे सुनकर हम तक पहुंचाई, तो इसके लिए आपकी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। और डॉक्टर Mridula Satish Tandon जी का मैं बहुत बहुत एक बार फिर से धन्यवाद करती हूँ कि उन्होंने ये आज यहाँ पर मौका दिया कि आप लोगों के बीच आ सकी और अपनी कुछ कविताएँ और कुछ गज़लें आपके बीच रखी। और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करते हुए यहाँ से इस कार्यक्रम को विराम देती हूँ। आप सभी को नमस्कार, शुभ रात्रि।